दोस्तों, आपका इस वीडियो में स्वागत है। आज हम आपके सामने लाए हैं ecce educator vacancy 2024-25, जिसमें बम्पर भर्ती निकली हुई है, जिसमें टोटल पोस्ट है दस हज़ार छः सौ चौरासी और इसमें जो सैलरी मिलेगी वो मिलेगी दस हज़ार तीन सौ तेरह और इसके साथ महंगाई भत्ता भी इसमें जुड़े रहेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो में ecce educator की जो वैकेंसी है उसके संपूर्ण जानकारी आप लोगों को मिलने वाली है, जो भी अभी तक update आए हुए हैं और जो भी हमारे दोस्तों के क्वेश्चन रहे हैं वो सबके आंसर आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। तो उम्मीद है आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो इसमें देखेंगे हम लोग आवेदन प्रक्रिया क्या होने वाली है, आवश्यक डॉक्यूमेंट क्या क्या लगेंगे, आयु सीमा कितनी है, चयन प्रक्रिया कैसे होगी, आवेदन शुल्क, शैक्षणिक योग्यता, फॉर्म भरने की अंतिम तिथि क्या है और अन्य जानकारी जैसे कि आप sewayojan पोर्टल पर जाकर किस तरीके से अपना रजिस्ट्रेशन करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लोग देख लें, ये जो भर्ती है ये anganvadi की सहायक के रूप में है और ये पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। ठीक है, लास्ट डेट अभी भी आनी बाकी है, क्योंकि अभी तक जो एजेंसी तय होनी थी वो अभी तक तय नहीं हो पाई है, जिसकी वजह से इतना देरी हो रही है। ठीक है, कुल पद दस हज़ार छः सौ चौरासी हैं और हर ज़िले के लिए अलग-अलग सीटें निर्धारित की गई हैं। हर विद्यालय में जो भी anganvadi विद्यालय उसमें प्रत्येक विद्यालय में एक एजुकेटर की भर्ती की जानी है। ठीक है, आप यहाँ पे पोस्ट वाइज देख सकते हैं किस ज़िले में कितने पोस्ट हैं, जैसे कि आगरा में एक सौ इकसठ हैं, अलीगढ़ में एक सौ उनसठ है। इस तरीके से आप देख पा रहे हैं सभी ज़िलों का। ठीक है, इस तरीके से सभी ज़िलों का आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे और, और जो टोटल पोस्ट है वो आपको यहाँ पे नीचे दिख जाएगी, वो है दस हज़ार छः सौ चौरासी। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं हमें ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है। तो देखिए, सबसे पहले आपको बता दें कि सबसे पहले तो आपको sewayojan पोर्टल पे जाके अपना आईडी और पासवर्ड बनाना है। ठीक है, तो उसको अभी हम लास्ट में आपको बताएंगे। और सबसे पहले देखें आवेदन कैसे करते हैं। सबसे पहले उम्मीदवार इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट पे जाएंगे और वो आधिकारिक वेबसाइट क्या है तो आप यहाँ देख सकते हैं, वो है information dot U P dot G O V dot in. ठीक है, सबसे पहले इसके लिए न्यू रजिस्ट्रेशन पे जाएंगे और वहाँ पे अपना जो भी विवरण है, व्यक्तिगत विवरण और शैक्षणिक योग्यता भरने के बाद वहाँ पे ओ टी पी आएगा, उसके बाद वहाँ पे आपका वेरिफिकेशन होगा और जिसके बाद आपका पंजीकरण पूरा हो जाएगा। उसके बाद अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड कैप्चर के माध्यम से आपको लॉगिन करना है। ठीक है, इस तरीके से आप आगे बढ़ेंगे। इसमें डॉक्यूमेंट्स क्या क्या लगेंगे, देखिए सबसे पहले दसवीं की और बारहवीं की मार्कशीट, ठीक है, और आपकी शैक्षणिक योग्यता में ग्रेजुएशन। ठीक है, अगर किसी के पास होम साइंस ग्रेजुएशन में नहीं है, वो भी जो ग्रेजुएशन में होम साइंस होना चाहिए वो तीनों साल होना चाहिए, मूल विषय होना चाहिए। ठीक है, वैकल्पिक नहीं होना चाहिए, मूल विषय होना चाहिए और तीनों साल होना चाहिए और कम से कम पचास परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, आरक्षित वर्ग के लिए यहाँ पे आपको पाँच परसेंट का छूट मिलेगा। ठीक है, और इसके अलावा अगर मान लीजिए किसी के साथ होम साइंस नहीं है तो उसके पास या तो एन टी टी और या डी पी एस सी होना चाहिए, वो भी दो साल का होना चाहिए। ध्यान रहे यहाँ पे एक साल का एन टी टी वाले मान्य नहीं होंगे। ठीक है, इसके अलावा आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। ठीक है, और अगर कोई आरक्षित वर्ग का है तो उसके पास जात प्रमाण पत्र भी होना चाहिए। अगर किसी के पास अनुभव है तो अनुभव प्रमाण पत्र भी जरूर लगाएं। इसके अलावा आपके पास पासपोर्ट साइज की फ़ोटो होनी चाहिए, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आपके सिग्नेचर, ये सब चीज़ें होनी चाहिए।
इसके अलावा देखिए यहाँ पे आयु सीमा क्या हो, देखिए इसमें जो न्यूनतम आयु है वो है अट्ठारह वर्ष, ठीक है, और जो अधिकतम है वो है चालीस। तो देखिए यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, ये जो है जनरल कैंडिडेट के लिए है, ठीक है। अगर बात करते हैं ओबीसी एससी एसटी के लिए तो यहाँ पे आपको पाँच साल की छूट मिलेगी, यानी कि आप पैंतालीस साल तक आवेदन कर पाएंगे। एक बात और कि यहाँ पे महिलाओं को वेटेज देने की बात कही गई है, ठीक है। चयन प्रक्रिया, तो चयन प्रक्रिया क्या है कि इसमें देखिए दसवीं, बारहवीं और आपका स्नातक यानी ग्रेजुएशन या डिप्लोमा जो कोर्सेज हैं उसके तीनों के परसेंटेज को जोड़ के फिर उसका परसेंटेज निकाल के मेरिट बनाई जाएगी, ठीक है। इस तरीके से यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनेगी। आवेदन शुल्क, देखिए अभी तक जो सरकार की तरफ से नोटिफिकेशन आया हुआ है उसमें किसी भी प्रकार का कोई भी शुल्क का प्रावधान नहीं किया हुआ है, ठीक है। अगर इन फ्यूचर कुछ भी अगर ऐसा update आता है तो आपके सामने ज़रूर हम लेके उसको आएंगे। और शैक्षणिक योग्यता क्या है, तो देखिए आपको पहले ही बताया जा चुका है हाई स्कूल और इंटर होना चाहिए। इसके अलावा आपके पास स्नातक जो है पचास परसेंट के साथ होम साइंस के साथ होना चाहिए और यहाँ पे O B C S C S T को पाँच परसेंट की छूट आपको मिलेगी। अगर किसी के पास डिप्लोमा कोर्स है तो वो भी एन टी टी हो या डी पी एस सी हो, वो भी मिनिमम दो साल का होना चाहिए। एक साल वाले यहाँ पे आवेदन नहीं कर पाएंगे। रही बात अंतिम तिथि की, तो देखिए अंतिम तिथि जब भी होगी, अभी तक क्या था कि तीस सितंबर था, लेकिन चूंकि अभी तक एजेंसी का चुनाव नहीं होने की वजह से ये चीज़ें अभी तक शुरू नहीं हो सकी हैं, इसलिए अभी अंतिम डेट बता पाना संभव नहीं है। जैसे जिस डेट को ये फॉर्म शुरू होंगे उसी डेट से आप एक महीने का आपको समय मिलेगा, उसी एक महीने में आपको ये आवेदन भी करना होगा और उसी एक महीने के अंदर सारी प्रोसेस शुरू रहेंगी, ठीक है। आइए अब हम लोग देख लेते हैं आ, किस तरीके से हम अपनी आईडी और पासवर्ड बनाएंगे। सबसे पहले आप गूगल पे जाएंगे, वहाँ पे आप टाइप करेंगे sewayojan dot U P dot N I C dot in. जैसे ही आप इसको ओके करेंगे उसके बाद आपको सामने इस तरीके से इंटरफेस खुल के आएगा, जिसमें आपको रोजगार पोर्टल पे ओके करना है, यानी कि रोजगार संगम पे, ठीक है। इसको ओके करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। यहाँ पे चार चीज़ें आपको देखेंगे, job seekers, outsourcing private jobs, ठीक है, और गवर्नमेंट जॉब्स और रोजगार मेला। सबसे पहले आपको आईडी और पासवर्ड बनाने के लिए जॉब सीकर्स पे ओके करना होगा, ठीक है। जॉब सीकर्स पे ओके करने के बाद कुछ इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस खुल के आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिखा है जॉब सीकर्स, तो यहाँ पे ये ऐसे ही रहेगा। यहाँ अपना कोई भी आप यूजर आईडी लिखेंगे और पासवर्ड बना के और यहाँ पे अपना कैप्चा डालेंगे और उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट कर देना है। सबमिट करने के बाद आपका आईडी और पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। उसके बाद आपको दोबारा से आउटसोर्सिंग और प्राइवेट जॉब पे ओके करना है। इस पे ओके करने के बाद आपको इस तरीके से आपके सामने इंटरफेस खुल के आएगा। या आप देख पा रहे होंगे आउटसोर्स नौकरियां, प्राइवेट नौकरियां, सरकारी नौकरियां, रोजगार मेला नौकरियां, सारी चीज़ें अलग अलग दी हुई हैं। तो जो भी sewayojan पोर्टल पे आपको भर्तियां हैं, क्योंकि आपको पता है कि ये जो आउटसोर्सिंग भर्तियां हैं आपको यहीं से देखने को मिलेगी। इसके अलावा एक और साइट है जहां पे आपको देखने को मिलेगी, वो अभी आपको हम बताते हैं। तो देखिए यहाँ पे जैसे आपको दिखाई दे रहा है Lakshya foundation introductor information and communication technology system maintenance, यहाँ पे जो शैक्षणिक योग्यता क्या है और यह व्यावसायिक शिक्षा है, किन जनपदों में आई हुई, गोंडा, बहराइच, बलराम, श्रावस्ती, इस तरीके से आप तमाम भर्तियाँ आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगी। जैसे ही ये भर्ती भी शुरू होगी आपको यहीं पर आपको वो भी देखने को मिल जाएगी।
तो उम्मीद है अभी तक जो भी आपको बताया गया है वो आप समझ गए होंगे। और एक चीज़ और बता दें, अभी तक जनपद फर्रुखाबाद, महोबा, चित्रकूट, गोंडा और लखनऊ के जो बीएसए हैं, बेसिक शिक्षा अधिकारी, इस इनके कार्यालय के द्वारा अधिसूचना जारी की जा चुकी है और जल्द ही इसी तरीके से अधिसूचना जो है सभी जनपदों में देखने को मिलेगी। उम्मीद है अभी तक आपके जितने भी डाउट्स रहे होंगे वे क्लियर हो गए होंगे। और इसके अलावा भी अगर कोई डाउट्स है, कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और एक और पोर्टल है जहां से आपको ये दिखने दिखेगा ये भर्ती, तो वो है नियर रोजगार। जैसे आप गूगल पे नियर रोजगार टाइप करेंगे तो वहाँ पे आप सबसे पहले आप सभी को इसके बारे में पता चल सकेगा, ठीक है। और आप latest जो भी जानकारी है उसको जानने के लिए आप मेरे इस चैनल से बने रहें। और जो देरी का कारण है वो यही है कि अभी तक जो एजेंसी जो ये पूरी प्रक्रिया को देखेगी, जो क्रियान्वित कराएगी, उसका अभी तक चयन नहीं हो सका है, फाइनल नहीं किया जा सका है, इसी वजह से ये देरी हो रही है। उम्मीद है ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी, ठीक है। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में शेयर करें, ठीक है। और आप ऐसे ही हमारे साथ बने रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।